आज सुप्रिम कौट ने एक ऐसे महत्वपून मामले पर फैसला सुनाया है जिसके पीशे सैंकडो वर्षों का एक दिर्ग कालिन इतिहास है पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोज सुनवाई हो जो हुई और आज निलनाय आ चुका है दसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है साथियों पूरी दुनिया ये तो मानती ही है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोगतांत्रिक देश है आज दुनिया ने ये भी जान लिया है कि भारत का लोगतांत्र कितना जीवन्त है और कितना मजबूत है फैसला आने के बाद जिस प्रकार हर वर्ग ने हर समुदाई ने हर पंध के लोगों ने पूरे देश ने खुले दिल से इसे स्विकार किया है वो भारत की पुरातन संस्कृति परंपराव और सद्भाव की भावना को प्रतिमिब्वित करता है बाई और भेनों बारत जिसके लिए जाना जाता है और हम इस बात का गर्व से उलेग भी करते हैं विवीत तामे एकता विवीत तामे एकता आज यह मंत्र अपनी प्रूनता के साथ खिला हुआ नजर आता है गर्व होता है हजारों साल बाद भी किसी को विवीत तामे एकता भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा तो वो आज के एक्तियासिक देन का आज की घटना का जरूर उले करेगा और ये घटना इतियास के पन्नों से उठावी नहीं है सवासो करूर देशवासी खुद आज एक नया इतियास रच रहे हैं इतियास के अंदर एक नया स्वर्णिम पृष्ट जोड रहे हैं साथियों भारत की नयाय पालिका के इतियास में भी आज का ये दिन एक स्वर्णिम अध्याय की तरह है इस विशे पर सुनवाई के दवरान सुप्रेम कौट ने सब को सुना बहुत धैरियस में सुना और पुरे देश के लिए खुशी की बात है कि फैसला सर्वसम्मति से आया एक नागरी के नाते हम सब जानते हैं परिवार में भी छोटा मसला सुलजाना हो तो कितनी दिक्कत होती है ये कारिया सवल नहीं है सुप्रेम कौट ने इस फैसले के पीशे द्रड इच्छा शक्ति के दर्शन कराए है और इसलिए देश के न्याया धिश न्याया लए और हमारी न्याई प्रणाली आज विशेश रुप से अभिनंदन के अधिकारी है साथियों आज नव नवंबर है नव नवंबर ही वो तारिक थी जब बरलीन की दिवार गीरी थी दो विप्रित धाराओं ने एक जुठ होकर नया संकल पलिया था आज नव नवंबर को करतारपूर साहिप कोरिडोर की शुरुवात हुई है इसमें भारत का भी सयोग रहा है पाकिस्तान का भी आज अयोध्या पर फैसले के साथ ही नव नवंबर की ये तारीख हमें साथ रहकर आगे बढ़ने की सीख भी दे रही है आज के दिन का संदेश जोडने का है जूडने का है और मिलकर जीने का है इस विशे को इन सारी बातों को लेकर कहीं भी कभी भी किसी के मन में कोई कटूता रही हो तो आज उसे तिलांजली देने का भी दिन है नए भारत में भाय कटूता नकारात्मकता का कोई स्थान नहीं होना चाहिए साथियों सरवच्च न्यायले के आज के फैसले ने देश को ये संदेश भी दिया है कि कटीन से कटीन मसले का हल सम्विधान के दाइरे में ही आता है कानून के दाइरे में ही आता है हमें इस फैसले से सीख लेनी चाहिए कि बले ही कुछ समय लगे लेकिन फिर भी धैर ये बना कर रखना ही सरवोचीत है हर परिस्तिति में भारत के संविधान, भारत की न्याईक प्रनाली, यह हमारी महान परंपरा, उस पर हमारा विश्वास अडीग रहे, यह भावत महत्वकून है. साथियों, सर्वोच अदालत का यह फैसला, हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर के आया है. इस विवात का भलई कई पीडियों पर असर पड़ा हो, लेकिन इस फैसले के बात, हमें यह संकल्प करना होगा, कि अब नई पीड़ी, नए सरे से, न्यू इंडिया के निर्मान में जुटेगी. आईए, एक नई शुरुवात करते हैं, अब नए भारत का निर्मान करते हैं, हमें अपना विश्वास और विकास इस बात से तै करना है, कि मेरे साथ चलने वाला कहीं पीछे तो नहीं छुट रहा, हमें सब को साथ लेकर, सब का विकास करते हुए, सब का विश्वास हासिल करते हुए, आगे ही आगे बढ़ते ही जाना है. साथियों, राम मंदिर के निर्मान का फैसला सुप्रिम कौट ने दे दिया है, अब देश के हर नागरिक पर राष्ट निर्मान की जबाबदारी और बढ़ गई है, इसके साथ ही एक नागरिक के तौर पर हम सभी के लिए देश की न्याईक प्रक्रिया का पानन करना, नियम काईदों का सम्मान करना, ये दाईत्व भी पहले से अधिक बढ़ गया है. अब समाज के नाते हर भारतिय को अपने कर्तव्य, अपने दाईत्व को प्राथ्विक्ता देते हुए काम करना हमारे लिए उजवल भविश के लिए बहुत अनिवार्या है. हमारे बीच का सवहार्थ, हमारी एक्ता, हमारी शान्ती, हमारा सद्भाव, हमारा सने, देश के विकास के लिए बहुत महत्पपून है. हमें भविश्टी और देखना है, भविश्ट के भारत के लिए काम करते रहना है, भारत के सामने चुनोतियां और भी हैं, लक्ष और भी हैं, मंजीलें और भी हैं. हर भारतिय साथ मिलकर, साथ चलकर ही इन लक्षों को प्राप्त करेगा, मंजीलों तक पहुँचेगा. मैं फिर एक बार, आज नव नवंबर के इस महत्वपून दीन को याद करते हुए, आगे बंदे का संकल्प लेते हुए, आप सब को आने वाले त्योहारों की, कल ईद का बड़ा पवित्र त्योहार है, उसके लिए भी बहुत बहुत छुप कामनाई देता हूँ, धन्यवा मैं पुप कामनाई देता हुए, आप सकता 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